हेलो गाइस, मैं सनी और आप देख रहे हैं Hardware Mana. आज लॉन्च हो रहा है डीपकूल का मिस्टीक 360mm कूलर, जो एक हाई परफॉर्मेंस कूलर है, all in one liquid cooler है और इसका जो प्राइस है ये है approximately fifteen to sixteen thousand rupees. अब आप ये कहेंगे कि ये तो, ये तो थोड़ा ज़्यादा है 360mm कूलर के लिए। Then let me tell you one thing, ये एक ऐसा कूलर है जिसमें एक प्रॉपर स्क्रीन है। यहाँ पे अगर आपको पता नहीं ना हो तो जो नॉर्मली ए आईज होते हैं, जो लिक्विड कूलर्स होते हैं, जहाँ पे स्क्रीन इन्वॉल्व हो जाती है, वहाँ पे प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाते हैं। आप, आप लगा लीजिए twenty five thousand, thirty thousand तक नॉर्मल प्राइसेस होते हैं। तो फिफ्टीन थाउजेंड के हिसाब से आपको एक अच्छा कूलर मिल रहा है जिसमें स्क्रीन है, साथ ही बहुत ही अच्छी क्वालिटी के फैंस भी है। अभी डिफरेंट कैसे इनके एल एस और L T seven twenty series से? वेल, यहाँ पे एक नया पंप है और यहाँ पे जो फैंस है वो भी थोड़े नए हैं। ये जो फैंस है ये थोड़ा ज़्यादा स्टैटिक प्रेशर ओरिएंटेड है। जो पुराने फैंस थे वो थोड़ा ज़्यादा एयर फ्लो ओरिएंटेड फैंस थे। अब स्टैटिक प्रेशर से मतलब ये है कि ज़्यादा एयर फेंक सकता है, ज़्यादा प्रेशर के साथ फेंक सकता है, जिससे क्या होता है कि रेडिएटर में नॉर्मली लिक्विड कूलर्स वगैरह के लिए स्टैटिक प्रेशर वाले फैंस अच्छा काम करते हैं because वो ज़्यादा अच्छी तरीके से हीट को निकाल सकते हैं छोटी जगहों से। फैंस की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी। ऑल ब्लैक है, आर जी बी फैंस नहीं है। तो जो कॉस्ट है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ का, तो वो कहीं ना कहीं कम इस वजह से है because यहाँ पे आर जी बी फैंस नहीं है। तो आई थिंक इसका ए आर जी बी वाला फ़ैन वाला भी वर्जन आने वाला है, पता नहीं कब आ रहा है, लेकिन वो बाद में आएगा। दूसरी जगह जहाँ पे थोड़ा सा कॉस्ट को कंट्रोल करने की कोशिश की गई है वो है इसकी स्क्रीन, because ये एक टू पॉइंट एट इंच की स्क्रीन तो ज़रूर है, लेकिन ये I P S screen नहीं है जैसे कोर्सर या फिर एन जी एक्स टी में आपको मिलती है। This is a normal traditional T F T screen, लेकिन the colours are nice, the contrast ratio is not the best. मतलब जो ब्लैक लेवल्स है वो थोड़े से हल्के से ना मुझे लगता है थोड़े और बेटर हो सकते थे, but otherwise the colours are generally fine. And जैसे मैंने बताया रेजोल्यूशन काफ़ी अच्छी है, तो इसकी वजह से क्या है कि आपको बहुत दूर से इजीली टेक्स्ट वगैरह शार्प दिखता है। दूसरी तरफ इसमें एक छोटा सा सेंसर है जो रोटेशन को कैलकुलेट कर सकता है, तो किस ओरिएंटेशन में लगा है कूलर वो एक्चुअली सॉफ्टवेयर ऑलरेडी जानता है। मतलब आपको बटन दबा के सेट करने की जरूरत नहीं कि नाइन्टी डिग्री वन एटी डिग्री वैसा कुछ नहीं करना, सीधा आपने कूलर को जिस तरीके से लगाया वो सॉफ्टवेयर अपने आप डिटेक्ट कर लेगा। या फिर अगर आपको पसंद है अपना जो पीसी है बार बार ना किसी वॉशिंग मशीन की तरह घुमाना, तो वैसे भी आप कर सकते हो, तब भी वो सेंसर आपके साथ काम करेगा। परफॉर्मेंस की बात करते हैं जल्दी से। जो परफॉर्मेंस है वो मैंने बहुत ज़्यादा इनडेप्थ टेस्टिंग नहीं की, जैसे मैंने बताया this is a very quick review. So performance के मामले में this is much better than the L T और the L seven twenty, जो अच्छी बात है because L T और एल एस सेवन ट्वेंटी काफ़ी अच्छे मतलब कूलर्स थे और वो ईजिली आई सेवन या फिर आप लगा लीजिए आर सेवन आर नाइन टाइप के प्रोसेसर्स हैंडल कर सकते थे। तो इसकी परफॉर्मेंस और अच्छी होना मतलब ज़्यादा आपके पास ऑप्शंस ओपन हो जाते हैं। एल टी सेवन ट्वेंटी के मुकाबले ये कूलर ऑलमोस्ट सेवन डिग्रीज ठंडा था। मतलब हम, अगर हम लोग ना एम्बिएंट टेम्परेचर्स वगैरह का डेल्टा वगैरह निकाल के बात करें तो छः से सात डिग्री ठंडा होना एल टी के मुकाबले, एल एस के मुकाबले मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है। दूसरी तरफ यहाँ पे आप इस इजीली इसको पेयर कर सकते हैं something like the I five fourteen six hundred K, fourteen seven hundred K या फिर है ना आप लगा लीजिए AMD का कोई भी प्रोसेसर इसके साथ ईजिली चल जाएगा बिना किसी प्रॉब्लम के। नॉइज़ परफॉर्मेंस वगैरह की बात करें, सी फैंस आर लाउड, मतलब 50 डेसिबल तक आप इजीली इसको रीच करा सकते हैं डिपेंडिंग आप कहाँ से मेजर करते हैं, तो these can get very loud, लेकिन इतना लाउड नहीं कि बाकी कूलर्स से अलग हो कुछ, बाकी कूलर्स के जितना ही परफॉर्म करता है। लेकिन जहाँ पे मुझे लगता है थोड़ा सा डाउनग्रेड आप कह सकते हो वो है इसकी पंप नॉइस। इसकी, इसका जो पंप है वो हर टाइम से फुल स्पीड पे रन कर सकता है, बिकॉज अगर आप इसको फुल स्पीड पे रन नहीं करते, इसको अगर आप स्पीड कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तो ऐसे क्लिकिंग की साउंड आती है, तो जो पंप है वो पता नहीं पी डब्ल्यू एम या डी सी सिग्नल के बीच में उसको कुछ प्रॉब्लम है तो ठीक से उसको रिसीव नहीं कर पाता, तो आवाज़ करता है। आई थिंक ये ज़रूर इंप्रूव कर सकते हैं। वेल ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, मतलब गेमर्स को कोई इशू नहीं होगा इससे मोस्ट प्रोबेबली, या फिर कई लोगों को नॉर्मली प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बट अगर आपको अपने पीसी को पूरा कस्टम फैन कंट्रोल्स वगैरह यूज़ करने की आदत है, या फिर आप जीरो आरपीएम मोड यूज़ करते हैं अपने जीपीयू पे, अपने कूलर पे या केस के फैंस के लिए, तो ये ज़रूर आना ज़्यादा आपको ऑडिबल होने वाला है। तो आई थिंक यहाँ पे उन्होंने थोड़ा सा मिस किया मार्क को, but the performance is nice. तो अगर आपको परफॉर्मेंस से ज़्यादा मतलब है आप इसके साथ काम कर सकते हैं। अब बिकॉज इस ए आई पे स्क्रीन है, सॉफ्टवेयर के बारे में बात करना ज़रूरी है। तो सॉफ्टवेयर जो है बहुत ही बेसिक कंडीशन में है, बहुत ही बेसिक फीचर्स के साथ आता है, लेकिन जो यूआई है मुझे ठीक लगा। यहाँ पे आपको अपने पीसी की बेसिक है ना मॉनिटरिंग मिल जाती है। दूसरी तरफ आपको यहाँ पे स्पेसिफिकेशन मिल जाती है, विच इज़ ऑड, मतलब स्पेसिफिकेशन दिखाने का मतलब इस ऐप में फ़र्क मुझे सेंस नहीं समझ आया। लास्ट में आपको कूलर सेटिंग्स मिल जाती है, मेन कूलर सेटिंग्स, और यहाँ पे आपको बस तीन मोड्स हैं, मेन तीन मोड्स हैं, situational mode, motion mode and recorder. Situation mode basically जो हमारे पीसी की स्पीड क्या है, आपके प्रोसेसर की स्पीड क्या है, वो सब शो करते हैं। जैसे पंप आरपीएम हो गया, या फिर है ना सीपीयू स्पीड वगैरह हो गया, या टेम्परेचर वगैरह हो गया बेसिकली। अब इसको बहुत ज़्यादा कस्टमाइज़ नहीं कर सकते, यहाँ पे जो कलर्स वगैरह वो कस्टमाइज़ नहीं कर सकते, विच इज़ अनफॉर्चुनेट ऑनेस्टली. अगला जो मोड है वो है एक्चुअली फन वाला, ये है मोशन मोड। यहाँ पे आपको फोटोज़ है या जी आई एस वगैरह कस्टम वाली वो इंस्टॉल कर सकते हैं। ये बहुत ही अजीब सा चलता है, ये जो एनिमेशन वाला है, स्लाइड शो वाला ऑप्शन, ये बहुत ही अजीब ढंग से ये fade down, fade in fade out होता है, तो वो थोड़ा सा ख़राब है, वो उससे काम करने की ज़रूरत है। यहाँ पे जी आई एस वगैरह है, ये ईजिली है ना अपलोड हो जाती है, आप अलग अलग जी आई एस वगैरह अपलोड कर सकते हैं। लेकिन जो मेन डिफरेंस ये आता है कि अनलाइक एन जी एक्स टी वगैरह या फिर कोर्सेर वगैरह, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है आपको कस्टमाइज़ करने के लिए, there are very few options, तो वो थोड़ा सा अभी इनको बहुत काम करना है सॉफ्टवेयर के ऊपर। दूसरी तरफ यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में एक और ऑप्शन मिल जाता है आर जी बी ऑप्टिकल सिंक। इसका क्या मतलब है कि जो कूलर है उसके पीछे बैकलाइट है, तो यहाँ पे एक और ऑप्शन है synchronise R G B with edge pickup. तो जो एज है कूलर की वो उस आर जी बी की जो कलर्स है, मतलब सॉरी उस जी आई एफ के जो कलर्स है उनको थोड़ा एज ए एम्बी लाइट की तरह मदरबोर्ड पे प्रोजेक्ट करेगा, जो दिखने में मस्त लगता है, कभी कभार अच्छा लगता है, and it's a nice touch. दोनों आपको ऑप्शन मिलता है, लेकिन आई रियली विश कि इसको थोड़ा ज़्यादा और कस्टमाइजेशन का ऑप्शन मिलता, या फिर इसकी जो स्पीड वगैरह है, या फिर कुछ दूसरे ऑप्शन जो है। एज का कलर है दैट्स वेरी ग्रीन, आप अगर पता नहीं देख पा रहे कि नहीं, मतलब रियल लाइफ में अगर आप चेक करते हैं this is not white, this is very green. तो उनको एल ई डीज़ की जो क्वालिटी इंप्रूव करनी चाहिए, बहुत ही लो क्वालिटी की एल ई डीज़ है इन माई ओपिनियन।
वाइट कलर्स बहुत ही बेसिक तरीके से शो करते हैं। लास्ट जो मोड है ये मुझे सबसे बेस्ट लगा, लेकिन ये बहुत ही लिमिटेड है। यहाँ पे बेसिकली आप ग्राफ्स शो कर सकते हैं स्क्रीन का, एंड यहाँ पे एडवांटेज मिलता है वो जो रेक्टेंगुलर स्क्रीन है उसका कि आपको ज़्यादा जगह मिल जाती है चीज़ें दिखाने की, ज़्यादा अच्छी तरीके से आप ना चीज़ें सेटअप कर सकते हैं। लेकिन there are no customization option. यहाँ पे सिर्फ यहाँ सी पी यू टेम्परेचर का ऑप्शन है और कुछ ऑप्शन नहीं है, जो लिमिटेड है इन माई ओपिनियन। इतनी सारी जगह है हमारे पास स्क्रीन पे, तो वहाँ पे ज़्यादा यूज़फुल चीज़ें हम लोग कर सकते थे। बेसिक काम आपका चल जाएगा, आपको बेसिक सारे फीचर्स मिल जाते हैं। लेकिन दूसरी तरफ एक दो प्रॉब्लम ज़रूर है सॉफ्टवेयर के साथ कि ये सॉफ्टवेयर जैसे ना अगर आप पीसी स्लीप पर डाल देते हो तो जब है ना पीसी को दोबारा वेक करते हो तो कभी कभार ना वो रिफ्रेश ही नहीं होती जो कूलर की स्क्रीन है। सो वो एक थोड़ा सा ऑड पॉइंट है, मतलब वहाँ पे इनको काम करना पड़ेगा। तो बेसिकली इनको अभी भी फर्मवेयर अपडेट्स वगैरह की ज़रूरत है अपने एलसीडी के लिए, अपने सॉफ्टवेयर के लिए। फिफ्टीन थाउजेंड के हिसाब से दिस इज़ फाइन, लेकिन ऑब्वियसली जो एन जी एक्स टी या कोर्सर का जो सॉफ्टवेयर पैकेज है या फिर जो स्क्रीन की कस्टमाइजेबिलिटी है वो अभी भी बहुत ज़्यादा बेटर है। बाकी मुझे नहीं कंफर्म कि इसकी अवेलेबिलिटी कब शुरू हो रही है, लेकिन मतलब टेक्निकली ये आ चुका है, इसके स्टॉक्स आने शुरू हो चुके हैं। फिफ्टीन टू सिक्सटीन थाउजेंड इसका प्राइस होने वाला है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अपडेट कर दूंगा अगर आपको चेक करना है। सो, अगर कोई भी क्वेश्चन है इस कूलर के बारे में तो प्लीज़ कमेंट से ज़रूर बताना। मैं मिलूंगा आपको अगली बार, टिल then bye.